Hi, welcome back to my YouTube channel. Today in this video, one more proof 4 square root 2 is an irrational number. In previous video हमने देखा है square root 2 is an irrational number, square root 3 is an irrational number, and there was one question for you. Homework था वन क्वेश्चन कौन सा था? Square root five is an irrational number. आपको प्रूव करना था, लेकिन आपने सॉल्व नहीं किया। क्यों नहीं किया पता नहीं, करना ही नहीं हमें, है ना। तीन चार बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने मेरे साथ शेयर किया है और अच्छे से सॉल्व किया है उन्होंने, ठीक है, लेकिन बाकी के बच्चे सॉल्व नहीं कर रहे। और आप वीडियो भी नहीं देखते हो। मेरे को व्यूज़ में समझ में आ रहा है कितने लोग वीडियो देख रहे हैं, कितने नहीं देख रहे, पता नहीं क्यों नहीं देख रहे। स्टडी नहीं करना क्या? तो वीडियो देखते जाओ, अगर कुछ डिफिकल्टी है तो मेरे से डिस्कस कर लो। मैंने बोला है आपको, आप पर्सनली मेरे से व्हाट्सअप पे क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है, नहीं तो कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सॉल्व करो। ये जो क्वेश्चन चल रहा है ना irrational number प्रूव करने के लिए, स्क्वायर रूट टू हो, स्क्वायर रूट थ्री या स्क्वायर रूट फाइव, इनमें से एक क्वेश्चन हमेशा क्वेश्चन पेपर पे होता है। देख लो थोड़े से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पलट के थोड़े से देख लो, क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो आपको ये वाला क्वेश्चन ठीक से करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। So let's see, 4 square root 2 is an irrational number. Okay, one more thing, दो चार बच्चे हैं वो मैसेज कर रहे हैं, सर आप कौन सा ऐप यूज कर रहे हो बताओ मेरे को। क्या करना है आप लोगों को, स्टडी करो ना। अगर कुछ सिलेबस रिलेटेड, कुछ अपने टॉपिक रिलेटेड क्वेश्चन है तो डिस्कस कर लो ना। वो नहीं चल रहा उनके दिमाग में, कुछ अलग ही चलता है। क्या करना है पूछ के, वीडियो बनानी है आपको नहीं ना, तो आप स्टडी के रिलेटेड क्वेश्चंस करो, ठीक है। So let's see proof of this question. Let's assume that 4 root 2 is an is an rational number. Okay, so consider करना है गिवन जो नंबर है रैशनल नंबर है। So we know rational number should be in the form of p upon q होता ही है। Rational number p upon q form में होता है, where p and q are integers, q not equal to 0 होता है, और यहाँ पे p and q ये जो है लोवेस्ट फॉर्म है। ओके, कंसीडर कर लेते हैं लोवेस्ट फॉर्म है, मतलब यहाँ पे p and q are co prime numbers. Co prime मतलब उसका मीनिंग होता है वहां पे ओनली वन कॉमन फैक्टर रहेगा, वन। ओके, वन के अलावा कोई कॉमन फैक्टर नहीं है वहां पे, no any common factor other than one. Oh let's see, P and Q are co-prime numbers. It means they have only one common factor is 1. Okay, याद रखिए ये कंडीशन हमें कंसीडर करके चलना है। So let's see next step, 4 root 2 is equal to P upon Q. P upon Q मतलब रैशनल नंबर है तो इक्वल फॉर्म में दिखा सकते हैं, इक्वालिटी में दिखा सकते हैं, where P and Q are co-prime numbers. Let's see next step, Q जो है यहाँ पे राइट साइड में डिनोमिनेटर में और लेफ्ट साइड में शिफ्ट करेंगे तो कहाँ पे जाएगा, मल्टीप्लिकेशन में जाएगा, सही है, न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो फोर रूट टू ये जो ऑलरेडी यहाँ पे लेफ्ट साइड में है तो मल्टीप्लाई विद क्यू हो जाएगा, is equal to right side में रेस्ट ऑफ टर्म है p, ओनली p, Let's see by squaring both side, ये जो इक्वेशन मिला है 4 root two q is equal to p, इसका स्क्वायर कर लेते हैं, ठीक है। So let's see squaring both side we will get in bracket 4 root two q bracket square, total term bracket में है, ब्रैकेट स्क्वायर है मतलब इंडिविजुअल टर्म का स्क्वायर है यहाँ पे, is equal to p square. So let's see यहाँ पे हमें 4 स्क्वायर कितना मिलेगा, ये जो 4 है इसका स्क्वायर हमें मिलेगा 16, सही है, और ये 2 है, स्क्वायर रूट 2 और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगी यहाँ पे, सही है ना। ये जो स्क्वायर रूट वाला 2 है और स्क्वायर उसके लिए इंडिविजुअल लेने के बाद कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। मतलब क्या है, अभी ये जो 2 है यहाँ भी आ जाएगा, इसके लिए भी रहेगा और क्यू के लिए रहेगा। सो ये वाला स्क्वायर रूट और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगी, सही है। सो 4 स्क्वायर हमें 16 मिला और रिमेनिंग यहाँ पे कितना है, स्क्वायर रूट और स्क्वायर कैंसिल होने के बाद यहाँ पे मिलता है हमें 2, सही है। 2 इंटू 16 कितना मिलेगा, 16 टू आर 32। सो नेक्स्ट स्टेप में हमें मिलेगा 32 इंटू क्यू स्क्वायर, वहाँ पे क्यू का स्क्वायर रिमेनिंग है तो क्यू स्क्वायर लिख दिया, is equal to p square, right side में मिल गया। अब देखिए ये जो इक्वेशन मिला है इसको हम नंबरिंग देंगे 1, फर्स्ट इक्वेशन। फर्स्ट इक्वेशन कौन सा है, 32 Q square is equal to p square. Okay, let's see p square equal to 32 Q square, ये वाला इक्वेशन याद रखिए, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट देते हैं। नेक्स्ट स्टेप देखिए, ये जो 32 है मल्टीप्लाई विद क्यू स्क्वायर है, अगर राइट साइड शिफ्ट करेंगे तो कहाँ जाएगा, डिनोमिनेटर चला जाएगा। So let's see next step, यहाँ पे डिनोमिनेटर में 32 मिला है। Okay, so in this way q square is equal to p square divide 32 मिला है। So let's see next step, 32 divides p square, it means 32 is a factor of p square, ऐसे भी बोल सकते हैं, या 32 डिवाइड्स पी स्क्वायर बोल सकते हो, और एक बोल सकते हैं thirty p square is divisible by 32, कुछ तो बोल दीजिए, ठीक है, एक ही मीनिंग आएगा उसका। सो 32 डिवाइड्स पी, अगर पी स्क्वायर को डिवाइड करता है तो पी को भी तो डिवाइड करना है उसको, सही है, एज वेल। अगर 32 डिवाइड करता है पी को तो हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, 32 divides p। Okay, so let p is equal to 32 m, यहाँ पे m एनी इंटीजर ले लो, ठीक है, कंसीडर कर रखा है p इक्वल टू 32 m, यहाँ पे हमें q के लिए बात करनी है इसलिए ये कंसीडर कर रखा है, ठीक है। So squaring on both side, ये जो इक्वेशन हमने कंसीडर किया है p is equal to 32 m, इसको स्क्वायर कर लेते बोथ साइड तो हमें क्या मिलेगा, बोथ साइड स्क्वायर करने के बाद p square is equal to 32 m bracket square. Okay, 32 square into m square मिलेगा। 32 square means in multiplication form 2 times लिखना है itself, 32 into 32 into m square. Okay, from equation first, equation first क्या है, let's see equation first. From equation first हमें मिलेगा देखिए अब पता चलेगा आपको कौन सा ऐप है, तो ये स्लाइड काम नहीं कर रही है। ओके ओके, यहाँ पे मिल गया हमें इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन फर्स्ट क्या है, 32 Q square is equal to P square. So P square की जगह पे हम लिख सकते हैं 32 Q square. Okay, equation from equation first से हम लिख सकते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, पी के जगह पे हमने क्या लिखा है यहाँ पे 32, ये देखिए मैं थोड़ा सा इसको हाईलाइट भी कर देता हूँ, पी स्क्वायर के जगह पे 32 क्यू स्क्वायर लिख सकते हैं। From equation first, equation first क्या है, 32 Q square is equal to P square है। So P square replace by 32 Q square. Okay, so अब यहाँ पे देखिए ये जो 32 है, ये वाला 32 और ये वाला 32 कैंसिल, नहीं तो इसको शिफ्ट करने के बाद कैंसिल कीजिए। अब ये मल्टीप्लाई विथ, मल्टीप्लाई विथ 32 है, सो इधर जाएगा तो डिवाइड में चला जाएगा, सही है ना। इसको थोड़ा सा मैं लिख दूं अगर ये ऐसा नहीं समझ में आता तो। अब देखिए एज इट इज है। ओके लेट्स सी, थोड़ा सा मैं इसको कर देता हूँ ठीक से। ओके, अब देखिए ये जो 32 है इधर चला जाएगा और ये भी 32 इधर चला जाएगा, मतलब डिनोमिनेटर में आ जाएगा दोनों 32। तो यहाँ पे क्या मिलेगा, 32 Q square upon 32 into 32। सो ये 32 और ये 32 गेट कैंसल, तो रिमेनिंग क्या है, क्यू स्क्वायर अपॉन 32, सही है ना। अगर ये 32 इधर शिफ्ट हो जाता है तो डिनोमिनेटर में चला जाएगा। सो हमें मिलेगा Q square upon 32 is equal to remaining right side में क्या है, एम स्क्वायर, सही है ना, M square remaining. So let's see next step, Q square upon 32, ये कैसे मिला आप समझ में आया, Q square upon 32 is equal to M square. इसको ही थोड़ा सा ऐसा लिख सकते हैं, so that M square is equal to Q square upon 32। I hope आपको समझ में आया होगा ये कैसे आया स्टेप तो। ओके, सो लेट्स सी, यहाँ भी 32 डिवाइड्स क्यू स्क्वायर, डिवाइड कर रहे हैं ना, देख रहे हो आप, डिवाइड कर रहा है 32 डिवाइड्स क्यू स्क्वायर। सो हम कह सकते हैं 32 डिवाइड्स क्यू, और क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, इसका मीनिंग क्यू को भी डिवाइड करता है, सही है। क्यू और क्यू स्क्वायर दोनों को डिवाइड करेगा। It means 32 divides both P and Q. P को भी तो 32 डिवाइड कर रहा था, आपने देखा है इक्वेशन फर्स्ट टाइम। ओके, और यहाँ पे क्यू पे भी कर रहा है वो। अगर दोनों दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का 32 डिवाइड करता है, इसका मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग क्या है, हमने बोला है, हमने कंसिडर कर रखा है ओनली कॉमन फैक्टर इज 1, लेकिन यहाँ पे 32 also one more common factor. 32 divide करता है मतलब क्या है, वो फैक्टर है उसका पी और क्यू का, सही है ना। तो let's see, P and Q have at least 32 as a common factor, और हमने तो बोला था only one, one as a common factor, लेकिन यहाँ पे 32 एज अ कॉमन फैक्टर मिल रहा है। It means our assumption is contradictory because we have assumed that P and Q have no common factor except 1.
We have no common factor other than 1. Okay, तो हमारा अजम्पशन क्या हो गया, कॉन्ट्राडिक्टरी हो गया। It means our assumption is wrong, सही है ना। Our assumption that 4 root 2 is rational number is wrong, तो ये रॉन्ग बन गया हमारा। 4 root 2 is a rational number, ये वाला अजम्पशन। इट मीन्स अगर रैशनल नहीं है तो रिमेनिंग नंबर्स कौन से होते हैं, एक तो रैशनल नहीं तो रियल नंबर में दो ही तो नंबर है हमारे पास, एक है रैशनल फॉर्म, दूसरा कौन सा है irrational form. It means 4 root 2 is an irrational number, सही है ना, हो गया proof. So that 4 square root 2 is an irrational number. In this way we can prove 4 root 2 is an irrational number. Okay, I hope you understood. अगर नहीं समझ में आया तो मेरे को पूछ लो, कमेंट बॉक्स में पूछ लो, व्हाट्सअप नंबर है मेरे पास, उस पर पूछ लो, ठीक है। ग्रुप में आप मेरे को क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। Let's see one more question, question number second. Prove that 3 plus, यहाँ पे देखिए 3 प्लस 5 नहीं है, 3 प्लस रूट फाइव होना चाहिए, तो याद रखिए। और आप बुक में भी देख सकते हो यहाँ पे रूट फाइव है, कौन सा नंबर है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 3 प्लस रूट फाइव है, ओके। और हमने रूट फाइव के लिए प्रूफ आपको बोला था, कल ही बोला था, अगर जिन्होंने सॉल्व किया है ये भी इजीली सॉल्व कर सकते हो, नहीं किया है तो आज आपको करना ही करना है, ठीक है। सो 3 plus root five is an irrational number, ये आपको प्रूव करना है और मेरे से शेयर करना है। अगर नहीं आ रहा है तो एटलीस्ट मेरे से जो भी डिफिकल्टी है वो आपको डिस्कस करनी है, उसके ऊपर हम थोड़ा सा सोल्यूशन निकाल लेंगे। Okay, thank you for watching.